नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Bani में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करते हैं कि आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज बात करेंगे किसी को अपनी ओर आकर्षित करने का kamdev Mantra क्या है। किसी महिला को, किसी लड़की को, किसी लड़के को, किसी पुरुष को अगर अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं, अपने प्यार में पागल करना चाहते हैं, अपने प्यार में दीवाना बनाना चाहते हैं, अपने वश में करना चाहते हैं, अपनी ओर अट्रैक्ट करना चाहते हैं, चाहते हैं कि वह आपका दीवाना हो जाए, चाहते हैं कि वह आपके प्यार में पड़ जाए, चाहते हैं कि आप उसे इंप्रेस कर ले, तो उसके लिए कौन सा मंत्र का जाप आप कर सकते हैं। और इस मंत्र में हम आपको कामदेव के मंत्र बताएंगे। कामदेव के जो मंत्र होते हैं उसके जाप के द्वारा बहुत से फायदे प्रेम की प्राप्ति में मिलते हैं। अगर आपको आपका मन चाहा प्यार चाहिए, अगर दाम्पत्य जीवन में आपको आकर्षण को बढ़ाना है, प्यार को बढ़ाना है, attraction को बढ़ाना है, तो इसका मंत्र का जाप किया जाता है। अपने मनपसंद जीवन साथी पाने के लिए इस मंत्र का जाप किया जाता है। अगर आप पार्टनर में हैं, आप कपल हैं, आप आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं और आप चाहते हैं कि आपका attraction बना रहे, आपका प्यार बना रहे और जो आपका प्यार है वह शादी तक पहुंचे, तो उसके लिए भी kamdev Mantra के जाप करने की सलाह दी जाती है। आप बताते हैं कि कामदेव का कौन सा मंत्र किस चीज में किस तरीके से यूज किया जाएगा। आपको इसमें कामदेव के हम दो मंत्र बताएंगे। पहला मंत्र आपको बताते हैं वह है कि अगर आप मैरिड हैं, अगर आप कपल हैं, अगर आप रिलेशनशिप में हैं, अगर आप पार्टनर हैं, पार्टनर के रूप में अगर आप रिलेशनशिप में हैं, अगर आप मैरिड कपल हैं और आप चाहते हैं कि आपके आकर्षण बढ़ जाए आपस में, अगर आपका प्यार कम हो चुका है, किसी भी पार्टनर में से किसी भी एक का प्यार अगर कम हो चुका है या प्यार वैसा नहीं रहा जैसा पहला था, attraction खत्म हो चुकी है, या अगर आप कपल है और चाहते हैं कि आपका जो प्यार है वो और भी ज्यादा बढ़े, कि इसे शादी का नाम मिल जाए, तो आप ये उपाय, ये मंत्र पढ़ सकते हैं। बताते हैं कि आपने मंत्र कब पढ़ना है, किस समय और किस तरीके से पढ़ना है। पहला उन लोगों के लिए जो कि कपल है, चाहे मैरिड चाहे रिलेशनशिप में। तो आपने ये जो मंत्र है ये आपने शाम के समय ये मंत्र को 21 बार पढ़ना है। कहीं एकांत जगह पर बैठकर या जमीन पर बैठ जाए, वहां बैठे बैठे आप इस मंत्र को 21 बार पढ़ सकते हैं। बताते हैं कि मंत्र कौन सा है। ये मंत्र है ओम काम देवाहे, ओम काम देवाय विद्महे रति प्रियाय धीमहि तनो अनंग प्रचोदयाय। मंत्र दोबारा बोल देते हैं। मंत्र है ओम काम देवाय विद्महि रति प्रियाय धीमहि तनो अनंग प्रचोदयाय। ये मंत्र उन लोगों के लिए जो मैरिड है, जो कपल है, जो रिलेशनशिप है और अपने आकर्षण को बढ़ाना चाहते हैं। अब दूसरा मंत्र आपको बताते हैं कि अगर आपकी लाइफ में कोई नहीं है, और आप किसी एक व्यक्ति को अगर प्रेम करते हैं लेकिन आप अभी रिलेशनशिप में नहीं हैं, या फिर आप चाहते हैं किसी लड़की को अपने ओर अट्रैक्ट करना, या आप चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा अट्रैक्टिव पर्सनालिटी आपकी बने, कि आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकें, ज्यादा से ज्यादा लोग आपसे इंप्रेस हो, ज्यादा से ज्यादा लोग आपके दीवाने हो जाए, आपके प्यार में पड़ जाए, तो उसके लिए आप क्या करेंगे? उसके लिए आपने ये कामदेव का दूसरा मंत्र बोलना है। ये भी शाम के समय 21 बार आप बोलेंगे किसी एकांत जगह पर बैठकर। ये मंत्र इस प्रकार है, ये आपने बोलना है, ओम नमो भगवते कामदेवाय यस्य यस्य दृश्यो भवामि यस्य यस्य मम मुख पश्यति तम तम मोहितु स्वाहा। ये मंत्र आपने बोलना है। मंत्र हम डिस्क्रिप्शन में लिख देंगे ताकि आपको बोलने में कोई भी परेशानी ना हो। ये दोनों ही मंत्र जो हैं ये कामदेव के मंत्र हैं, इन्हें कामदेव के शाबर मंत्र कहा जाता है और इनके पढ़ने मात्र से ही आप अपने अंदर आकर्षण को बढ़ता हुआ देखेंगे। अगर आप कपल है तो आपके बीच प्यार बढ़ेगा, आकर्षण बढ़ेगा। अगर किसी को अपनी ओर अट्रैक्ट करना चाहते हो तो बड़ी जल्दी कर सकते हैं। इससे आप जिससे भी बात करेंगे ये मंत्र के जाप के द्वारा, जिसके भी बारे में सोचेंगे वह आपसे अट्रैक्ट हो जाएगा, वह आपके पास खींचा चला आएगा। तो मंत्र बड़े ही प्रभावशाली है, अपने आकर्षण शक्ति को बढ़ाने के लिए मंत्र जरूर बोलिएगा। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, इसे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।